दिव प्रेम सेवा मिशन हरिद्वार द्वारा इस वर्ष एतिहासिक हिंदी नाटक चानक का मंचन 18 अक्टूबर 2019 को राचकी मेट्ल कॉलिज के सभागार में कराया जाएगा। इसकी रूप रिखा त्यार करने के लिए मिशन की बांदा इकाय की बैठक हुई। बैठक की शुरुवात में मिशन के अनन्न सहयोगी महेंद्र देव पुरिया दोरा देव प्रेम सेवा मिशन के उद्देश पर प्रकाश डाला गया। वा इसकी अब तक की यात्रा के बारे में सभी सरस्यों को अवगत कराया गया। इसके पश्याद मिशन के कार करताओं एवं पदातिकारियों को संबोधित करते हुए मिशन के संस्थापक आशीश गौतम ने बताया कि सीरियल वा थीटर के अंतर राश्टी कलाकार मनोज जोशी अभिनीत चानक के कम मंचन करने के लिए 25-30 कलाकार आएंगे। इससी सेवा को द्रश्टीगत रखते हुए कुष्ट रोगियों के प्रती जो अभियान शुरू किया था वह आज भी अनवरत जारी है और इसमें समाज का भरपूर सहयोग मिला है श्री गौतम ने बैठक के मादम से लोगों से चानक के नाटक देखने की अपील की बैठक म रंगमंच का लाकार पदमश्रीष सेखर सेन द्वारा एकल अभिने किया गया था बैठक को भाश्पा जिलादेश लवलेश सिंग ने भी संबोधित किया बैठक में मिशन के पताधिकारी वा सरश शामिल रहे मनोज जैन अमित सेट भोलू राजेश शुकला सचिन वेदी ममता पांडे राकेश सिंग दीपक सिंग गौर शिवचन शुकला जगत प्रसाद त्रिपाठी वर रामेश्वर चंदेल इत्यादी उपस्थित रहे मनोज जोशी है, सेरीय चलागारे, फिर्मक तदागारे, और कियेतर चलागारे, अंतदास जीस का पर नाम है पर मुष्रीज इनका एठियासी नाट है चानक के पुछी से वो पुरा पूर पूर प्राइजासी आते हैं अपने प्राइज देते हैं जो अपना तो कुछी से लेना परता हो साथ जो ऐसे आधना नी मनोज जोशी थी आउपके बांदा कुछी है इसे जने इस जिराज चुछी में इसे ने इंपत की है अगर प्राइज आते हैं